Hello my dear friends, हमारे YouTube channel SBSV Academy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है।
दोस्तों आज हम बात करते हैं industrial management and entrepreneurship development, short में इसको IMED कहते हैं, की थ्योरी क्लास के बारे में, जिसमें हमारा लेसन टू है। चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों आज हमारा लेसन टू है बाजार सर्वेक्षण तथा अवसर पहचानना, market survey and opportunity identification. तो दोस्तों इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे बाजार सर्वेक्षण के बारे में, मार्केट सर्वे के बारे में। जब एक उद्यमी अपने मन में एक प्रोजेक्ट का विचार धारण करता है, उसे उस प्रोजेक्ट के बारे में बहुत कम ज्ञान होता है। दोस्तों जो उद्यमी होता है, जब वो अपने मन में एक प्रोजेक्ट के बारे में विचार करता है तो उसे प्रोजेक्ट के बारे में बहुत कम ज्ञान होता है। और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है, इस विचार को मूर्त रूप देने तक उद्यमी को बहुत सी जानकारियों की आवश्यकता पड़ती है। प्रोजेक्ट में प्रयोग होने वाला कच्चा माल, वांछित उत्पाद बनाने हेतु आवश्यक उपकरण एवं मशीनरी, बाजार में पहले से ही मौजूद प्रतिस्पर्धी सप्लायर्स तथा ग्राहक, प्रोजेक्ट के लिए वित्तीय सहायता तथा प्रोजेक्ट के लिए वांछित श्रम शक्ति आदि जानकारियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। जो दोस्तों किसी उद्यमी के लिए जब कोई प्रोजेक्ट तैयार करना पड़ता है तो उसे उस प्रोजेक्ट के लिए कच्चा माल, मशीनरी, बाजार में पहले से मौजूद प्रतिस्पर्धी सप्लायर्स, ग्राहक, प्रोजेक्ट के लिए वित्तीय सहायता, अन्य चीज़ों की जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। और दोस्तों आगे कहा गया है, इसलिए यह आवश्यक कि हम एक उद्यम के योजना बनाते समय उद्यमी बाजार का एक विस्तृत सर्वेक्षण करें और उपरोक्त जानकारी प्राप्त करें। दोस्तों हम बात करते हैं कच्चे माल संबंधी जानकारी के बारे में। दोस्तों इसमें कहा गया है, प्रोजेक्ट में प्रयोग होने वाले कच्चे माल के चयन तथा अन्य जानकारी प्राप्त करने में निम्न प्रश्न सहायक होते हैं। प्रोजेक्ट में प्रयोग होने वाले कच्चे माल के चयन तथा अन्य जानकारी प्राप्त करने में निम्न प्रश्न सहायक होते हैं। वो प्रश्न नीचे दिए गए हैं। नंबर एक, कच्चे माल का प्रमुख उत्पादक कौन है? ठीक है दोस्तों। नंबर दो पर, क्या कोई कच्चा माल आयात करने की आवश्यकता है?
फिर नंबर तीन, पिछले दो या तीन वर्षों में कच्चे माल का मूल्य तथा उपलब्धता क्या है। अब दोस्तों बात करते हैं मशीनरी तथा उपकरण संबंधी जानकारी के बारे में। इसमें दोस्तों नंबर एक पर है मशीन का प्रमुख उत्पादक कौन है। अगर हम मशीनरी तथा उपकरण संबंधी जानकारी की बात करें तो सबसे पहले हम उसके बारे में बात करेंगे मशीन का प्रमुख उत्पादक कौन है। फिर मशीन उत्पादक द्वारा दी जाने वाली गारंटी या वारंटी क्या है। फिर नंबर तीन पर है मशीन के कलपुर्जे आसानी से उपलब्ध हैं अथवा नहीं। जो मशीन के कलपुर्जे हैं उन्हें आसानी से उपलब्ध होते हैं या नहीं। प्रत्येक मशीन द्वारा औसत गुणवत्ता मानक तथा आउटपुट क्या है। प्रत्येक मशीन की औसत गुणवत्ता मानक और आउटपुट क्या है वो उसके बारे में जानकारी करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं बाजार संबंधी जानकारी के बारे में। दोस्तों इसमें कहा गया है एक उद्यमी को बाजार में पहले से उपलब्ध उत्पादकों को व्यापारियों, सप्लायरों तथा ग्राहकों के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। एक उद्यमी जो होता है उसको बाजार में पहले से उपलब्ध उत्पादक को व्यापारियों, सप्लायरों तथा ग्राहकों के बारे में संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं उत्पादक के लिए बाजार का वर्गीकरण, market classification of the product. तो दोस्तों इसमें कहा गया है उत्पादक के लिए बाजार को निम्न प्रकार वर्गीकृत किया गया है। नंबर एक क्रेता बाजार, नंबर दो औद्योगिक बाजार, नंबर तीन विक्रेता बाजार, नंबर चार सरकारी बाजार। इन चार वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। दोस्तों अब हम बात करते हैं सबसे पहले क्रेता बाजार के बारे में। इसमें दोस्तों कहा गया है क्रेता बाजार में वे सभी व्यक्ति अथवा संगठन निहित हैं जो वास्तव में उस उत्पाद अथवा सेवा का उपयोग करते हैं। क्रेता बाजार में वे सभी व्यक्ति या संगठन होते हैं जो वास्तव में उस उत्पाद अथवा सेवा का उपयोग करते हैं। और दोस्तों कहा गया है इस बाजार का सबसे बड़ा भाग घरेलू उपभोक्ता होता है। तो दोस्तों जो क्रेता बाजार होता है उसका सबसे बड़ा भाग घरेलू उपभोक्ता होता है जो अपने व्यक्तिगत उपयोग के लिए उत्पाद का क्रय करता है, जो अपने पर्सनल उपयोग के लिए उस प्रोडक्ट का क्रय करता है, मतलब खरीदता है। इस प्रकार क्रेता का उद्देश्य उस उत्पाद को क्रय करके उस उससे व्यापार करना नहीं होता है। उपभोक्ता बाजार परिवारों से मिलकर बनता है। जो उपभोक्ता है वो बाजार के परिवारों से मिलकर बनता है जो उत्पादों का क्रय करते हैं, जो उत्पादों को खरीदते हैं।
दोस्तों, अब हम बात करते हैं औद्योगिक बाजार के बारे में। इसको उत्पादक बाजार भी कहते हैं। जो औद्योगिक बाजार है इसको हम उत्पादक बाजार भी कहते हैं। इनमें वे व्यक्ति अथवा संगठन आते हैं जो सामान अथवा सेवा इसलिए करते हैं कि आगे उनके प्रयोग से कोई अन्य उत्पाद का उत्पादन कर सके अथवा कोई अन्य उपभोक्ता को दे सके। और दोस्तों, इसमें कहा गया इस प्रकार के बाजारों में मुख्यतः निम्न बाजार आते हैं। नंबर एक, कृषि उत्पाद। नंबर दो, जनोपयोगी। नंबर तीन, गैर लाभ उद्योग। नंबर चार, सेवा उद्योग। नंबर पाँच, यातायात एजेंसी। दोस्तों, अब हम बात करते हैं विक्रेता बाजार के बारे में। विक्रेता या पुनर्विक्रेता बाजार में वे व्यक्ति या संगठन निहित होते हैं जिन्हें प्रायः मध्यस्थ या कमीशन एजेंट कहा जाता है। जो विक्रेता या पुनर्विक्रेता बाजार में वे व्यक्ति या संगठन निहित होते हैं जिन्हें प्रायः मध्यस्थ या कमीशन एजेंट भी कहते हैं, या डीलर या वितरक होते हैं। ये जो विक्रेता बाजार में व्यक्ति होते हैं उन्हें हम वे डीलर या वितरक होते हैं और एक बाजार से सामान क्रय करके दूसरे बाजार में उच्च दाम पर बेच देते हैं और एक बाजार से माल को खरीदते हैं और दूसरे बाजार में उच्च दाम पर बेच देते हैं। पुनर्विक्रेता के पास पुनर्विक्रय के लिए उत्पाद की बहुत बड़ी रेंज होती है और पुनर्विक्रेता और पुनर्विक्रेता के पास पुनर्विक्रय के लिए उत्पाद की बहुत बड़ी एक रेंज होती है। वह कुछ सामान स्वयं भी बना सकता है और वह कुछ सामान को स्वयं बना सकता है और कुछ बाहर से क्रय करके सीधे ही अंतिम उपभोक्ता तक आपूर्ति कर सकता है। जो विक्रय बाजार में व्यक्ति होते हैं वे कुछ सामान तो स्वयं बना लेते हैं और कुछ बाहर से खरीद कर सीधे ही अंतिम उपभोक्ता तक आपूर्ति कर सकते हैं। और दोस्तों, अब हम बात करते हैं सरकारी बाजार के बारे में। यह वह बाजार है जो सभी प्रकार की सरकारी एजेंसियों से संबंध रखता है। सरकारी बाजार एक ऐसा बाजार है जो सभी प्रकार की सरकारी एजेंसियों से संबंध रखता है। यह सरकारी एजेंसी केंद्रीय सरकार, राज्य सरकार, सरकारी कारपोरेशन, बोर्ड, निगम आदि हो सकता है। जो वस्तुओं या उत्पाद का क्रय सरकारी कार्यों के लिए करते हैं। राज्य सरकार या केंद्रीय सरकार या कारपोरेशन, बोर्ड, निगम, ये सभी सरकारी एजेंसी हैं। ये सभी वस्तुओं या उत्पाद का क्रय सरकारी कार्यों के लिए करते हैं।
भारत में राष्ट्रीय तथा राज्य सरकारें ही बहुत बड़ा बाजार हैं। भारत में जो राष्ट्रीय बाजार, भारत में जो राष्ट्रीय या राज्य सरकारें हैं, वे बहुत बड़ा बाजार हैं, जो किसी भी उत्पादक या पुनर्विक्रेता के लिए सामान की खपत का बहुत बड़ा केंद्र है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं व्यापार के अवसर पहचानना। नंबर एक बात करेंगे किसी नए उद्योग की शुरुआत करना। दोस्तों, इसमें कहा गया है बिल्कुल नया विचार हो सकता है। किसी नए उद्योग की शुरुआत करना बिल्कुल नया विचार हो सकता है। कोई भी नया विचार लोगों की आवश्यकताओं और उनके नित्य प्रतिदिन आने वाली समस्याओं को देखकर जनित हो सकता है। अधिकतर परिस्थितियों में नए उद्यम का विचार उद्यमी के मस्तिष्क में पहले से ही मौजूद जानकारी से उपजता है। और दोस्तों, आगे कहा गया है नई कंपनियों को प्रारंभ में ग्राहक तलाशने में कठिनाई होती है। जो दोस्तों नई कंपनियाँ होती हैं उनको शुरुआत में ग्राहक तलाशने में कठिनाई होती है। अपनी कंपनी की अच्छी साख के साथ ग्राहकों को उनकी पसंद पर छोड़ देना चाहिए। जहाँ तक संभव हो सके जो नया व्यापार उद्यमी ने चुना है वह स्थायी समस्याओं से मुक्त होना चाहिए। जहाँ तक दोस्तों संभव हो सके तो जो नया व्यापार उद्यमी ने चुना है उसको स्थायी समस्याओं से मुक्त होना चाहिए। आगे कहा गया है एक विशिष्ट व्यापार को प्रारंभ करने वाले उद्यमी को कुछ लाभ भी होते हैं। एक विशिष्ट व्यापार को प्रारंभ करने वाले उद्यमी को कुछ लाभ भी होते हैं। बाजार में कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होती है। प्रथम होने के कारण प्रसिद्धि भी मिलती है। ग्राहक उत्पाद को अपनाता है, डीलर मांग करता है और आपसी बातचीत के माध्यम से प्रशंसा प्राप्त होती है। और दोस्तों इसमें कहा गया है बड़ी सफलता प्राप्त करने के लिए उचित समय का ध्यान रखना आवश्यक है। बड़ी सफलता को प्राप्त करने के लिए उचित समय का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। बाजार में आने वाले रुझानों और व्यापारों के अवसरों को पहचानने के लिए उन पर लगातार ध्यान रखना आवश्यक है। बाजार में आने वाले रुझानों और व्यापारों के अवसरों को पहचानने के लिए भी लगातार ध्यान रखना आवश्यक है। और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है व्यापार के विभिन्न प्रकार के अवसरों में लघु सेवा व्यापार सबसे जल्दी और आसानी से शुरू किया जा सकने वाला उद्यम है। यदि व्यापारी के पास कुछ पूंजी है तो किसी चलते हुए उद्यम को खरीद लेना बेहतर विकल्प हो सकता है। यदि किसी उद्यमी के पास कुछ पैसा है या मनी है या पूंजी है तो किसी चलते हुए उद्यम को खरीद लेना बेहतर विकल्प हो सकता है। इससे उद्यम को खड़ा करने में लगने वाला समय एक दो साल बच जाता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं एक विचार को व्यापार अवसर में बदलना। इसमें दोस्तों कहा गया है, एक विचार को व्यापार अवसर में बदलने से पूर्व से पहले पूर्व संभाव्यता तथा उसके बाद संभवता अध्ययन किया है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं पूर्व संभाव्यता अध्ययन के बारे में। इसमें दोस्तों कहा गया है, क्योंकि पूर्व संभवतः अध्ययन बहुत खर्चीला एवं समय व्यय करने वाला होता है। जो दोस्तों पूर्व संभवतः अध्ययन होता है वो बहुत खर्चीला एवं समय व्यय करने वाला होता है। अतः पूर्व संभवतः अध्ययन करना वांछित है अथवा नहीं, यह जानना जरूरी है। इस अध्ययन का मुख्य उद्देश्य निम्न को ज्ञात करना है। इस अध्ययन का मुख्य उद्देश्य जो नीचे दिया गया है उसको जानना, उसको ज्ञात करना बहुत जरूरी है। क्या प्रोजेक्ट का विस्तृत अध्ययन आवश्यक है? क्या कोई खास विषय को विस्तृत अध्ययन की आवश्यकता है, जैसे मार्केट विश्लेषण, तकनीकी संभवता, निवेशित लागत आदि। दोस्तों अब हम बात करते हैं संभवता अध्ययन के बारे में। दोस्तों इसमें कहा गया है, पूर्व संभवतः अध्ययन के आधार पर जिस उद्यम का विचार बनाया जाता है उस उद्यम का विस्तृत संभवता अध्ययन विभिन्न क्षेत्रों जैसे तकनीक, वित्तीय एवं वाणिज्य क्षेत्र आदि में करके एक तकनीक आर्थिक संभवता रिपोर्ट तैयार करते हैं। इस रिपोर्ट के आधार पर अत्यंत क्रांतिक क्षेत्रों का पुनः छानबीन तथा विश्लेषण करते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं एक विचार को व्यापार में। इसमें दोस्तों कहा गया है, कुछ मौलिक कदम हैं जो हर नए उद्यमी को अपने विचार को गति में लाने के लिए उपयुक्त होते हैं। यह निम्न है। कुछ मौलिक कदम होते हैं जो हर नए उद्यमी को अपने विचार को गति में लाने के लिए बेहद जरूरी हैं। अब दोस्तों देख लेते हैं कौन-कौन से विचार हैं। नंबर एक, क्या वास्तव में कोई समस्या हल हो रही है? नंबर दो, अपना बाजार खोजें, पता लगाएँ कि उसका समाधान बाजार में और लोगों के जीवन में कहाँ फिट होगा। नंबर तीन, सकारात्मक बने रहें। नंबर चार, अपनी पूंजी के स्रोत का पता लगाएँ। नंबर पाँच, अल्पतम व्यवहारिक उत्पाद का निर्माण। नंबर छः, एक वित्तीय मॉडल बनाएँ तथा पहले चरण की योजना। तो दोस्तों ये हमारे छह विचार हो गए जो प्रत्येक नए उद्यमी के मन में होने बेहद ज़रूरी हैं। दोस्तों, इस प्रकार हमारा IMED का लेसन टू कंप्लीट हो गया है। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे Telegram channel SBSV Academy को ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन कर लें। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।